चत्रपती श्वाजी महराजकी जाए भवानी जाए स्रीराम जाए जाए स्रीराम प्रभू रामच अंदर जी के पदचिन्नों से पावन हुई इस पवित्र धर्ती पर देश में नहीं बलके दुनिया में सबसे नमबर एक के लोग का पुरिय नेता और यशे स्री प्रदान मंत्री नरेंद्र मोजी जी का मैं राम टेक में तहे दिल से स्वागत करता हूँ उपस्देत हमारे लोग प्रिय उप मुख्यम मंत्री देवेंद्र जी है और केंद्रिय मंत्री अधर्निया हमारे नितिन गड़करी जी प्रपूल पटेल जी रामदास आठवले जी सबी मंच पर उपस्दित महानुबो समय कम है इसले मैं सब्ता नामने ले पर रहूँ इस समय गर्मी की लहर चल रही है लेकिन उसकी परवा किये बिना यहाँ पर जन सहिलाब यहां मोदी जी को देखने और सुनने को आया है गर्मी से बड़ी मोदी प्रेम की लैर पुरे महाराश्ट में पुरे देश में हमें दिखाई पड़ रही है मोदी जी का हेलिकाप्टर जैसे यह आवाज करता है तो सब लोग खड़े हो जाते हैं स्वागत के लिए इतनी बड़ी लोक प्रियता इस महाराश्ट के जनता में आपके प्रती है और इसलिए मोदी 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 आईसी पुरे देश में यह जैकार सुनाई दे रही है और वो प्रबो स्री राम चंदर जी के अशिर्वात से मोदी जी विकसीद भारत का निर्मान कर रहे है छत्रपती शिवाजी महाराज सिको अभिप्रेट सुराज निर्मान कर रहे है इसलिए सिर्फ हर गर मोदी नहीं अब मनमन मोदी है और यह पूरे देश में दिखाई पड़ रहा है सत्ता की कुर्सी पे के लिए बोखला गया विरोधी बख्च मोदी द्वेश्य पिडित है जिनका जीवन सिर्फ भष्टाचार गोटा ले और रोकडा गिन्ने में बिद गया उनको मोदी जी के ओपर आरोप लगाने का कोई नईतिक अधिकार नहीं बचता है और इसलिए मरादी में एक कावत है कि अंगात नहीं बढ़ आनि चिम्टा काड़ून पढ़ ऐसे उनकी हालत है यदि मोदी जी को पर आरोप करते हैं बार बार आरोप करते हैं लेकिन मोदी जराबी धैन नहीं देते अगर वो जराबी नजर गुम गए उनकी तो फेस्बूक लाईउ करने वाले के मुझसे फेस मतलब जाग निकल आएगी लेकिन एक कावत है हाती चलता है बजार मैंने बता हूँ मैं बूलू मैंने लेकिन जितने भी उपक्ष मोदी जी की आलोचना करेंगे 2014 को अलोचना की आरोप किया ये देश की जनता ने उनको घर पे बिटा दिया 2019 को आरोप लगाया जनता ने उनके विरोधी पक्ष विपक्ष के नेता के इतने भी खसदार सांसत नहीं चुन्यारे दिये और अब भी 2024 में ये इतना रोप लगा रहे है कि मुझे लगता है अब सब की सब रिकार्ड मोदी जी तोड़ेंगे क्योंकि इस देश की 140 करोड जनता अब मोदी जी के साथ है और उन्होंने गैरंटी ली है मोदी जी को फिर एक बार और इसलिए ये इंडिये के पास आत्मविश्वास है और इंडिया अलाइंस के पास आंकार है ले जाता है और आंकार विनाश की ओर ले जाता है और इसलिए प्रभू राम चंद्र जी ने आंकारी रावन का नाश किया ता यही रामतेख है प्रतिया कहते हैं और यहाँ पर इंडिया लाइंस के आंकार की लंका देश की जनता जला कर खाथ कर देगी यह ऐसा विश्वास और पूरा माहूल दुनिया देश पे है और उनकी नेती ना नियत है ना नीती है ना निरने है उनका अजेंडा है करप्शन फस्ट लेकिन मोदी जी का अजेंडा है देश का विकास देश की प्रगति और नेशन फस्ट यह हमारे मोदी जी का अजेंडा है और इसलिए अब यह सत्ता के बाहर है वो लवाई थे सब एक दुसरे के गले लग रहे लेकिन यह साप और जो इनका निवाल काई साप मुंगुस नेवला साप और नेवला की जो दोस्ती हुई है यह जनता खुब अच्छी तरह जानती है और इसलिए आने वाले चुनाओं में उनको घर का रस्ता दिखाने का काम हमें सब को मिलकर करना है मैं इतना ही कहूंगा कि देश की अर्थ व्यवस्ता को नेय आयाम देने का काम नहीं servicio पर लेजाने का काम ग्यारवे में से पाच्छे नंबर पर लाने का काम अब आगे तीसरे नंबर पर लाने का निर्धार करने वाले मोदी जी आज हमारे देश के प्रधान मंत्री है यह ह और इसलिए 2014 में मोदी जी प्रदान मंत्री बने तब शेयर मार्केट का संसेक 25,000 था आज वो 75,000 तक पहुँझ गया है इसलिए ये विकास हो रहा है ये देश की प्रगति हो रही है मोदी जी ने गरीब को बढ़ाया गरीबी जे उपर लाया 25 करोड लोगों को 80 करोड लोगों को कोविड में मुक्त दानने राशन देने का निरने था उसको आगे 5 साल बढ़ाया पदल इस देश में कोई भूका नहीं सोये ऐसे मोदी जी के विचार है रोटी कबड़ा और मकान देने वाले हमारे प्रदान मंत्री कहा और बरश्टा चार और घोटाले करने वाला विपक्ष का एक आदिवासी समधाई की बेटी को इस देश के सरवच्च पत पर बिठाने वाले मोदी जी और यहाँ पर उनको राष्टपती बनाया और हमारे देश के बेटी को राष्टपत्नी कहकर अपमान करने वाले कांग्रेस कहाँ पर और इसलिए इस देश के आदिवासी जनता ये कांग्रेस को आने वाले चुनाओं में पूरी तरह इसका बदला जरूर लेंगे क्योंकि दलीत अधिवसी को सिर्फ पांग्रेस ओट बेंग करके इस्तेमाल करती थी लेकिन मुदी जी ने उनके जीवन में बदलाव लाने का काम किया है उनका जीवन बदल दानने का काम किया है और उनके जिवन को बदलने का गैरंटी ली हुई है यह फर्क है और इसलिए मैं इतना ही कहूंगा कि इस देश के हर वर्ग को किसान हो कामगार हो माता भेने हो गरीब हो शोशित हो पीडित हो दलित हो सबका उत्थान करने का काम मोधिज ने किया है और इसलिए रामटेक नही नाकूर नहीं पुरा महारस नहीं पुरा देश इंतदार कर रहा है ओटिंग दे का मतदान करने का और इसलिए यहाँ पर आने वाले उन्निच तारीक को गड़करी साहबान चापन एकोणिस तारकेला या रामटेक मदोन राजु पारवे यहन ना त्यांचा नावा समोर्च दनुष बान चा बटन दाबोन त्याना प्रचंड मतानी विजाई कराईच आने नाकूर मदोन आपले नेते नितीन गड़करी साहबान त्यांचा अपन विजाई कर विया एवड़े संतों अनि अब की बार अब की बार फीर एक बार धन्यवाद जय हिज्द जय महराश्ट जय सिर्राम बहुत बहुत धन्यवाद आदरने मुख्यमंत्री महुदेश्ट और अब हम सब मिलकर